दोस्तों, किसी भाई ने हमारे पास लास्ट दो महीने का स्टेटमेंट यहाँ पे भेजा है और उनका बहुत ज़्यादा हैवी चार्ज यहाँ पे काटा गया है, तो उन्होंने रिक्वेस्ट किया इसको रिफंड कराने के लिए। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो चार्ज कट रहे हैं वो किस लिए कट रहे हैं, उसका वैलिड रीजन मैं इनको यहाँ पे बता देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो, डेट आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। थोड़ा सा जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे डेट दिखा देता हूँ, उनतीस अगस्त 2022 consolidated charges आप यहाँ पे देख सकते हो चार हज़ार अट्ठासी प्लस सात सौ पैंतीस रुपये जो है जीएसटी इस पर काटा गया है। लगभग पाँच हज़ार रुपये यहाँ पे काट दिए गए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो एक महीने के अंदर। और ऐसा ही इनके साथ लगभग हर महीने होता है, पर ये क्यों होता है, इनका वैलिड रीजन बैंक में भी जा चुके हैं, इनको नहीं पता चल पा रहा है। तो चलिए मैं आज इनको एक बार क्लियर कर देता हूँ ये चार्ज कैसे कट रहे हैं, इनसे इनको कैसे बचना है। तो दोस्तों ये इन चार्जों का कटने का मेन मोटिव यही होता है कि ये ज़्यादातर कैश डिपॉजिट के चार्ज होते हैं। नॉन बैंकिंग वर्किंग आवर्स में जब कैश आप डिपॉजिट कर देते हो, जैसे कि बैंक क्लोज हो गया उसके बाद में अगर आप मशीन में जाकर कैश जमा कर देते हो रात के समय पे या सुबह जल्दी कैश जमा कर देते हो, तब भी ये चार्जेस आपके काट लिए जाते हैं, क्योंकि वर्किंग टाइम में ही कैश की काउंटिंग होती है बैंक में। अगर आप उसके अदर समय में कैश जमा करते हो, यानी कि आप बैंक क्लोज होने के बाद में कैश जमा करते हो, चार्ज आपका काटा जाता है, पर एक हज़ार पे चार रुपये आपका लगभग यहाँ पे काटा जाता है। ये अकाउंट के हिसाब से करते हैं, अकाउंट का वेरिएंट आपका कौन सा है, और ये कोड होते हैं कुछ करंट अकाउंट्स के, जैसे सी ए ए डी बी होता है, एक सी एस ई एल करके होता है। ये अकाउंट की लिमिट के हिसाब से आपको कोड दिए जाते हैं। जैसे अगर आप पच्चीस हज़ार से मेंटेन कर रहे हैं और आपका बैंक रूरल एरिया में है तो आपको लगभग छः लाख रुपए का कैश डिपॉजिट यहाँ पे मिल जाता है, फ्री कैश डिपॉजिट। उसके ऊपर आप पर एक हज़ार पर आपको चार रुपये यहाँ पे चार्ज देना होता है। तो जैसे मैं आपको यहाँ पे इनका कैलकुलेशन करके दिखाता हूँ, जैसे महीने में टोटल कैश इन्होंने कितना जमा किया है। इनका बैंक अर्बन ब्रांच में पड़ता है। अब जो कैश जमा हुआ है इनका महीने में वो कितना हुआ है, चलिए एक मैं कैलकुलेशन यहाँ पे जल्दी जल्दी यहाँ पे कर लेता हूँ। तो दोस्तों लगभग छः लाख रुपए इन्होंने कैश यहाँ पे जमा किया था। तो एक चार्ट है मेरे पास यहाँ पे जो चार्जेस लगते हैं, मेंटेन अकाउंट नहीं करते हो अगर आप, तब भी यहाँ पे चार्जेस आप यहाँ पे देख सकते हो। ये यहाँ पे देख सकते हो सी ए ए डी बी जो अकाउंट है, अर्बन मेट्रो अर्बन एरिया में आपको पच्चीस हज़ार से इसे मेंटेन करना पड़ता है। अगर आप पच्चीस हज़ार महीने का मेंटेन नहीं करते हो तो आप पे बारह सौ पचास रुपये चार्ज लग जाता है। अगर आपका नॉर्मल अकाउंट है सी ए एन ओ आर वाला तो दस हज़ार से आपको मेंटेन करना पड़ता है। अगर आप मेंटेन नहीं करते हो तो आपको एक हज़ार रुपये यहाँ पे नॉन मेंटेनेंस चार्ज लग जाता है। तो अगर आप मेंटेन भी नहीं करते हो अकाउंट को तो तब ये चार्जेस काटे जाते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हो ये पाँच हज़ार सेमी अर्बन एरिया के लिए है और बारह हज़ार पाँच सौ यहाँ पे सी ए ए डी बी के। और ये जो चार्जेस हैं यहाँ पे नीचे दिए हुए हैं, एक हज़ार रुपये नॉन मेंटेनेंस इस वाले एक अकाउंट का है और बारह सौ पचास इस वाले का है। अगर आपका C A S E L code है तो आपको पचास हज़ार, पच्चीस हज़ार और पंद्रह सौ रुपये उस पर चार्जेस यहाँ पे दिखाए गए हैं, यानी कि ये चार्ज आपके लगते हैं। ये एक्सिस बैंक की चार्ज शीट है।
नीचे आप देख सकते हो फ्री लिमिट दो लाख रुपए तक है, उसके ऊपर चार रुपये पर एक हज़ार रुपये आपको चार्ज देना होगा अगर आप ज़्यादा कैश जमा करते हो। इस वाले अकाउंट में तीन लाख है, इससे ऊपर अगर आप कैश जमा करते हो तो चार रुपये पर एक हज़ार रुपये आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। और उससे भी आगे देख सकते हो सी एस सी एल वाले कोड में आप कितना कैश जमा कर सकते हो, यानी छः लाख कर सकते हो उसमें, और आपको उसके ऊपर साढ़े तीन रुपये पर एक हज़ार रुपये चार्ज एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। तो लगभग साढ़े छः लाख रुपये इन्होंने जमा किए थे जब कोई इनको लिमिट मिला है यहाँ पे तीन लाख रुपये का, तो यानी साढ़े तीन लाख रुपए इन्होंने एक्स्ट्रा जमा किए हैं। उसके कुछ चार्जेस काटे गए हैं, कुछ नॉन मेंटेनेंस के चार्जेस काटे गए हैं, और इसके अलावा इन्होंने जो नॉन बैंकिंग वर्किंग आवर्स में कैश जमा किया है उस पर भी पर एक हज़ार पे तीन या चार रुपये आपको चार्ज देना होता है, उसका आपको ध्यान रखना है, उससे आपको बचना ही बचना है। आप बैंकिंग टाइम में ही कैश को डिपॉजिट करें। अब इनका नेक्स्ट मंथ ये देखेंगे, मैंने जो बताया उस तरीके को यूज करके क्या चार्जेस इनके कम होते हैं, तो उस पर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा और आपको दिखाऊंगा कि कितना चार्जेस इन्होंने अपना बचा लिया है। तो उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर जानकारी आपको पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि ऐसी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आगे भी सबसे पहले मिलती रहे। So guys, thank you for watching this video.